हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं शिपिंग कॉर्पोरेशन इंडिया की। क्विकली analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे शिपिंग कॉर्पोरेशन में आज फाइनली ब्रेकआउट हुआ है और स्टॉक ने तेज़ी बहुत अच्छी दिखाई है। काफ़ी दिन से यह अंडर प्रेशर था stock, no doubt breakout already हो चुका था, बट कहीं ना कहीं नीचे रिटेस्टिंग के बाद नीचे चला गया था स्टॉक। तो आज फाइनली फिर से स्टॉक में बुलिशनेस देखने को मिली है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है कि नाउ इट इज़ कंफर्म्ड कि स्टॉक फाइनली अब ब्रेकआउट दे चुका है और अब स्टॉक ऊपर की ही दिशा पकड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखें कि स्टॉक में दो कैंडल्स बनती हुई नजर आई हैं, तो यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों ही एक ही दिन की कैंडल है। यहाँ twenty Jan because today is the Saturday और आज मार्केट ओपन रहा है और वहीं मंडे को ये क्लोज रहेगा because that's a holiday. तो इसीलिए आज ये दो कैंडल आपको twenty second Jan and twenty Jan की दोनों ही देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि स्टॉक में सेलिंग कहाँ देखने को मिली, वन एटी सिक्स के अराउंड, और यहाँ सबसे ज़्यादा सेलर्स एक्टिव थे। वहीं बायर्स की बात करें तो बायर्स अपन को सबसे ज़्यादा देखने को मिले ट्रेंड लाइन के पास वन सेवेंटी के अराउंड। तो ये अपने बायर्स ऑलरेडी ट्रेंड लाइन के पास है, तो बायर्स और सेलर्स दोनों होते हैं। तो यहाँ पे अपन को बायर्स एक्टिवनेस देखने को मिली, यहाँ से स्टॉक को काफ़ी अच्छा निकाल के ले गए। तो by Monday sorry by Tuesday जो भी अपने टारगेट रहेंगे वो रहेंगे कि स्टॉक पहले तो टारगेट यही रहेगा वन एटी सिक्स, बिकॉज यहाँ पे स्टॉक आज को रिवर्सल में देखने को मिला है, आज का हाई रहा है तो ये मंडे का सॉरी ट्यूसडे का टारगेट रहेगा। ये सस्टेन कर लेगा तो नेक्स्ट टारगेट जो अपना ऊपर की दिशा में रहेगा वो आएगा अपना 190 and then 195 and then one sorry 200। तो ये अपने तीन टारगेट है पाँच पाँच पॉइंट के, बिकॉज पाँच पाँच पॉइंट के टारगेट्स मैं इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि यहाँ से अगर स्टॉक बढ़ेगा तो चार परसेंट जाएगा, फिर ऊपर के लिए अगर स्टॉक यहाँ से बढ़ेगा तो स्टॉक जाएगा अपना दो से ढाई परसेंट। तो दो से ढाई पाँच परसेंट में अगर आपके अक्यूमुलेशन हो जाता है, साथ ही साथ आपको मौका मिल जाता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस शिफ्ट करने का, क्योंकि आपके अंदर पाँच पाँच पॉइंट की कहीं ना कहीं एक बाइंग पोटेंशियल बन जाता है कि पाँच पॉइंट आ गए भाई, अब टेंशन फ्री है, अब स्टॉक ऊपर जाएगा तब और शिफ्ट करेंगे। तो इसीलिए छोटे टारगेट्स हमेशा अचीवेबल होते हैं। तो ये तो बात हुई अपनी दो सौ तक के लिए। दो सौ सस्टेन करेगा तो दो सौ पाँच तक के टारगेट रखेंगे, क्योंकि दो सौ पाँच तक सेलर्स एक्टिव रहेंगे, हमेशा ही रहते हैं। साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन करने के बाद सेलर्स कभी ना कभी आपका पीछा छोड़ते नहीं इतने आसानी से, वो आपको दो सौ पाँच से गिराने की कोशिश करेंगे कि स्टॉक फिर से दो सौ के अंदर आ जाए और वीक हो जाए, क्योंकि अगर बायर्स एक बार एग्जॉस्ट हो गए तो स्टॉक को गिराना आसान रहता है। तो दो सौ पाँच तक सेलर्स देखने को मिलेंगे, दो सौ पाँच सस्टेन करेगा तो स्टॉक दो सौ पंद्रह, दो सौ पच्चीस भी दिखाएगा। अब बात करें स्टॉक में सपोर्ट्स कहाँ हैं, तो सपोर्ट अपना जो रहेगा कि बाय एनी मीन्स अनस्टेबिलिटी रहती है या कुछ भी, तो पहला सपोर्ट बनेगा अपना वन सेवेंटी नाइन। यहाँ पे आप देखें कैंडल्स की ऊपर ये अपने हर्डल्स देखने को मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट सपोर्ट इसी लाइन में होगा 175 पे। 175 के बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट होगा अपना वो नीचे की दिशा में यहाँ पे 173 शॉर्ट टर्म सपोर्ट है छोटे छोटे और कारगर रहेंगे, काम करते नजर आएंगे। तो ये सपोर्ट होगा ये रेजिस्टेंस। तो होपफुली यहाँ आप सारी चीज़ें क्लियर होंगी, क्या कैसा मोमेंटम रहेगा, स्टॉक ऊपर की दिशा में कैसे जाने वाला है, क्या तेज़ी पकड़ेगा। अदरवाइज स्टॉक के आप देखें तो कुछ दिन से साइडवेज इसलिए था क्योंकि स्टॉक ने रिटर्न सही निकाल दिए थे। अगर आप यहाँ से कैप्चर करें स्टॉक को नवंबर से तो यहाँ तक अगर देखें तो स्टॉक ने 35% के रिटर्न्स निकाल दिए, इसीलिए ये थोड़ा आपको ये जो यहाँ से जोन बना ये पूरा साइडवेज का हो गया और यहाँ पे थोड़ी खिचड़ी सी पक गई। फाइनली इस खिचड़ी को पकने के बाद अब जो उफान आया है वो बहुत बेहतर देखने को मिलेगा। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें क्लियर आई, क्लियरली आपको समझ आ गई होंगी। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.